और फिर NEET की प्रिपरेशन कैसी चल रही है? अगर मैं ये क्वेश्चन पूछूं तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स का आंसर होगा कि मैम हम बहुत डिस्ट्रैक्टेड फील कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपके मन में आएगा कि मैम क्या ये हर साल हर सभी स्टूडेंट्स के साथ होता है या इस बार हम ज्यादा ये चीजें फेस कर रहे हैं? तो my dear students, एक हार्श रियलिटी है that yes, इस बार जो एक NEET एस्पिरेंट है ना वो थोड़ी सी ज्यादा डिस्ट्रैक्शंस एक्सपीरियंस कर रहा है। पहले री NEET का इंसिडेंट, उसके बाद में जो एक सैड इंसिडेंट अभी हुआ है, यस, ये सब चीजें जो है वो कहीं ना कहीं हमें बहुत डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं और हमारी प्रिपरेशन को हैम्पर कर रही हैं। अब मैम हम इन सब चीजों को कैसे कैरी, मतलब इन सबको हम साइड में रख के अपनी प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं? तो बेटा आज हम ना बस इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, हम एक प्लान बनाएंगे एंड उसके बाद में आगे की बातें करेंगे, ठीक है? यस, तो सबसे पहले बेटा मैं आप लोगों को एक बहुत ही क्लियर बात बताना चाहती हूँ दैट सिर्फ और सिर्फ आठ महीने रह गए हैं आपके NEET एग्जाम में। आपको पता है ढाई महीने सिंस NEET 2024 हुआ था, ढाई महीने निकल चुके हैं बेटा, एंड हमें पता ही नहीं चला कि कब इतना टाइम चला गया, राइट? यस, क्योंकि बहुत सारी चीजें हो गई। लेकिन बेटा जिसने एक्चुअली जो बहुत सीरियस है ना NEET 2025 के लिए, बेटा वो अपनी प्रिपरेशन ढाई महीने पहले ही स्टार्ट कर चुका था। मैं इसीलिए आज यहां पर हूं because I want to make you realise that बेटा ये टाइम जो है ना वो बहुत ज्यादा क्रूशियल है। आपके पास आठ महीने हैं और इस आठ महीने में से भी दो महीने बेटा आपको अपनी रिविजन और अपने मॉक टेस्ट देने में लगाने हैं, यानी कि आपके पास अपना syllabus कंप्लीट करने के लिए सिर्फ छह महीने हैं। तो क्या मैम मैं छह महीने में आ, NEET का पूरा syllabus कवर कर सकता हूं अगर मैं एकदम जीरो से शुरू करूं तो? तो let me give you a very very real answer बेटा, दैट ये बहुत बहुत ज्यादा आपका हार्डवर्क और डिटर्मिनेशन मांगेगा। I am not saying that it is not possible. आपको बहुत सारे रोड मैप्स मिलेंगे, road map a to clear NEET in eight months, road map to clear NEET in you know seven months. तो हम कैसे इस रोड मैप को फॉलो करें? तो बेटा वीडियोस देखने से नहीं, जबकि इसको इंप्लीमेंट करने से होगा। तो आपको सबसे पहले क्या चीजें करनी है और क्या चीजें नहीं करनी उसकी हम बात करते हैं। देखो बेटा, सबसे पहले तो ये जो भी चीजें आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं, you have to be very serious. आपको अब ये बात अपने आप को बतानी पड़ेगी दैट यार बारह से तेरह घंटे मुझे पढ़ाई करनी पड़ेगी। And let me tell you, ये जो साल है ना, अगर तुमने इस एक साल बारह से तेरह घंटे की मेहनत कर ली तो बेटा आने वाले जो तुम्हारे करियर है ना, that will be something else. और आप हर पूरी लाइफ इन आठ महीनों को you know you will wait for, you will think about these months और आप सोचोगे कि thank God मैंने उस टाइम पे पढ़ाई करी। ये चीज अब रियलाइज नहीं होती है, लेकिन जब आप बड़े हो जाते हैं उसके बाद में आपको रियलाइज होती है। तो यस, आपको अब अपनी प्रिपरेशन बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा you know clear mind से करनी पड़ेगी। अब इसके बारे में बात करते हैं कि हम कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो बेटा आपको पहले अपने इन आठ महीनों में से ना छह महीने आपके सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए निकालने हैं। You have only six months, six months and eighty chapters, approximately eighty chapters. यानी कि मैम इतना तो हमसे नहीं हो पाएगा, हम तो बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो बेटा आप डेफिनेटली कर पाएंगे। आप ये सोचो कि अगर आपके अस्सी चैप्टर्स है, छह महीने में कंप्लीट करने हैं, तो एक महीने में बारह से तेरह चैप्टर्स आएंगे। यस, एक वीक में कितने चैप्टर्स आए? तीन से चार चैप्टर्स आए। तो यस बेटा, अगर आप अपनी प्रिपरेशन को एक प्रॉपर प्लान के हिसाब से करेंगे तो आप डेफिनेटली इसको फुलफिल कर सकते हैं। अब इसके लिए आपको अपना एक वीकली प्लान बनाना पड़ेगा और उस वीकली प्लान को बिल्कुल फॉलो करना पड़ेगा। मैं एक वीकली प्लान आपके लिए बना भी दूंगी, just let me know in the comments, मैं डेफिनेटली वो प्लान बनाऊंगी तुम्हारे लिए। लेकिन अभी तुम खुद का प्लान खुद से भी बना सकते हो। वीक के अंदर तुम्हें क्या-क्या चीजें करनी है उसको ट्राई करो फॉलो करने का, ठीक है बेटा। I don't think so कि एक वीक में तुम तीन से चार चैप्टर्स कंप्लीट ना कर पाओ, डेफिनेटली कंप्लीट कर पाओगे। तुम्हें लेक्चर्स अटेंड करने हैं, तुम्हें डीपीपीज करनी है और तुम्हें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं और तुम्हें टेस्ट देना है। हर संडे अगर तुम टेस्ट देते हो और तुम सिर्फ टेस्ट के लिए ही प्रिपेयर करते हो ना, तो that is more than enough. तो इतनी मेहनत तो बेटा आपको अपने लिए, अपने लिए, अपने करियर के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए करनी ही पड़ेगी। तो ट्राई टू डू दिस, ठीक है। This will really help you in your preparation. अब हम इसके आगे बात करते हैं कि मैम, अ, हमारा टाइम टेबल किस तरीके का होना चाहिए। बेटा आपका टाइम टेबल इस तरह से होना चाहिए कि आप मॉर्निंग का टाइम जो होता है उस टाइम पे आप अपनी you know preparation कर सकते हैं, क्योंकि जब हम मॉर्निंग में, अ, पढ़ाई करते हैं ना तो हम थोड़ा फ्रेश फील करते हैं। तो सुबह के टाइम को आप, अगर आपकी क्लासेस ऑनलाइन हैं तो डेफिनेटली आप ऑनलाइन क्लासेस जिस भी टाइम होती है उसके अकॉर्डिंग अपना टाइम टेबल प्लान करिए, ठीक है। You can go for six hours of your classes and my dear students, six hours of your self study. Self study बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर क्लास अटेंड करना है, उसका डीपीपी करना है बेटा, टेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है, रिविजन करना है, बस इतना ही करना है and you can definitely complete everything, right? Yes, तो ये चीजें अगर आप इनकॉर्पोरेट करेंगे तो आपकी प्रिपरेशन बहुत ज्यादा बेटर हो जाएगी। इसके अलावा बेटा अब ना स्टूडेंट जो गलती करते हैं वो ये है कि वो बहुत सारी बुक्स को रेफर करने लग जाते हैं। तो बेटा आपको ना सिलेबस को देख के अपनी प्रिपरेशन करनी है, और मैं हर बार अपने स्टूडेंट्स को बोलती हूँ कि सिर्फ इतना ही कर लो कि सिलेबस को देखो और उसकी प्रिपरेशन करो। सिलेबस आपके अकॉर्डिंग है बच्चे, ऐसा नहीं है कि तुम पचास बुक्स पढ़ लोगे तो तुम ज्यादा स्कोर करोगे, नहीं, तुम्हें सिलेबस को देख के पढ़ना है ताकि तुम एकदम फोकस्ड रहो, राइट। आपका टाइम बचे, आपको स्मार्ट वर्क करना है और हार्ड वर्क करना है, एक कॉम्बिनेशन आपको इसका रखना है। तो this is going to really help you. इसके अलावा बेटा I have plan कि मैं आप लोगों के लिए you know अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इनऑर्गेनिक पढ़ा रही हूँ। इसके अलावा अगर आपको फिजिकल केमिस्ट्री चाहिए तो मैं उसका भी आपके लिए प्लान करूंगी एक series. Just let me know in the comments कि क्या आप ऐसी सीरीज चाहते हैं, I will bring a series for you.
आपको बस अपनी प्रिपरेशन करनी है बेटा, ठीक है। तो प्लीज अपने आप को थोड़ा सा, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग फील कराओ and try to motivate yourself every day. And ma'am हम अपने आप को हर दिन कैसे मोटिवेट कर सकते हैं बेटा? आपको अपने पेरेंट्स से बात करते रहना है, उन्होंने आपके लिए बहुत हार्डवर्क किया है, बस उसी हार्डवर्क को पे ऑफ करना है। बस अपने मन में एक सपना देखो कि यार मेरे को इतना बड़ा इंसान बनना है कि मैं अपने मम्मी पापा के हर एक मन की ख्वाहिश को पूरा कर सकूं। That should be your goal and you will work immensely hard. मैं तुम्हें 100% श्योरिटी के साथ बताती हूँ, ठीक है। यस, तो मेरे कमेंट में आज जरूर ये लिख के जाना बेटा that I can do it and I will do it. Okay, yes, and this is something that I wanted to talk to you all. I hope आपको ये वीडियो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से मोटिवेट किया होगा। एंड और भी आपको क्या प्रॉब्लम है, just let me know in the comments, I'll bring the solution to you. Okay, till then बच्चे, keep studying and keep smiling. Bye bye, take care, all the very best.